शरद हमारे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं, जो हमें बताएँगे खबरों के दम पर कौन से stocks फोकस में रहेंगे। शरद, गुड मॉर्निंग। बताएँ खबरों के दम पर कौन से stocks फोकस में रहेंगे, कई ब्लॉक डील्स हैं वो भी बताएँ।
जी बिल्कुल आशीषा, तीन ब्लॉक डील्स है और आज ही होने वाले हैं तीनों ब्लॉक डील्स। इसके अलावा थोड़े बहुत न्यूज़ फ्लोज भी है, बट सबसे पहले बात कर लेते हैं interglobe aviation की। यहाँ पे प्रमोटर राहुल भाटिया लगभग दो परसेंट स्टेक की बिकवाली करेंगे, जिसका वैल्यू कुल आता है तीन हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए का। फ्लोर प्राइस अगर देखा जाए तो छः परसेंट डिस्काउंट पे, और इसके बाद जिनकी स्टेक है इस प्रमोटर राहुल भाटिया की, इनकी स्टेक जो है गिर के thirty five point seven five percent stake हो जाएगी। और बाज़ार का मानना है कि अगस्त में जो है उनके जो दूसरे प्रमोटर हैं गंगवाल जी, उनका जो भी है एक और ब्लॉक डील आ सकता है, और हाल ही में वो जो है अपनी स्टेक भी कम कर रहे थे कंपनी में। irb infra की दूसरी ब्लॉक डील आज हो सकती है, जहां पे फॉरेन इंस्टीट्यूट जो इन्वेस्टर्स है डच की सित्रा इन्वेस्टमेंट्स या सिंत्रा इन्वेस्टमेंट्स कहेंगे, वो पाँच परसेंट स्टेक की बिकवाली कर सकती है, जिसका वैल्यू उन्नीस सौ करोड़ रहेगा। फ्लोर प्राइस देखे तो दस परसेंट तक का डिस्काउंट आएगा और इसके बाद इनका स्टेक बीस परसेंट के नीचे आ जाएगा। कल हमने देखा भी था स्टॉक में भारी गिरावट आई थी, स्टॉक नौ परसेंट गिर गया था। अब बात करते हैं इम्पोर्टेंटली बहुत सारे जो आपके हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज रहने वाले हैं, स्पेशली जो प्रधानमंत्री आवास योजना रिलेटेड है, वो आज फोकस में रहेंगे। हुडको भी आता है यहाँ पे जो कंस्ट्रक्ट करते हैं ये सब buildings, Aadhar housing finance, Aavas financier हुआ, Aptus value, PNB housing finance. और न्यूज़ ये है कि गवर्नमेंट जो है प्रधानमंत्री आवास योजना को फर्दर एक्सटेंड करने वाले हैं। कल शाम को ये अनाउंसमेंट आई, तीन करोड़ एडिशनल रूरल और अर्बन घर बनेंगे। और याद रखिए जो यहाँ पे रूरल रिकवरी और जो रेट कट आने वाले हैं उसके कारण भी ये कॉस्ट सेंसिटिव सेक्टर होता है, तो इसमें एक अच्छी मूवमेंट देखने मिल सकती है। अभी तक जो है सैंक्शनिंग में एक करोड़ से ज़्यादा घर सैंक्शन ऑलरेडी हो चुके हैं करंट डेट में। Vodafone Idea रहेगा भी फोकस में, यहाँ पे फंड रेस की जो है विचार करेंगे जून थर्टीन को, ये इक्विटी से हो सकता है या प्रेफरेंशियल से हो सकता है। और ऑलरेडी याद रखिए स्टॉक में जो है तेज़ी हमने देखी कि बीस हज़ार करोड़ तक के जो है ऐलान फंड रेस की कर दी है, जिसमें S B I insurance, G Q G, quant mutual fund जैसे बड़े दिग्गज इन्वेस्टर्स ऑलरेडी इन्वॉल्व हैं। jubilant food वर्क्स भी फोकस में रहेगा। यहाँ पे जो है spokes person, global spokes person की कमेंट्री आ रही है कि डोमिनोज जो है फोकस करने वाला है कि अपनी जो स्टोर काउंट है भारत में वो दो गुना करके डबल करके चार हज़ार कर दे अगले पाँच से लेके छः साल में। अब जो है भारत यूएस के बाद सबसे बड़ा मार्केट बन चुका है डोमिनोज़ के पिज़्ज़ा का, और इसलिए jubilant food वर्क्स जिनका मास्टर फ्रेंचाइजी है इस ब्रांड के लिए, उसके लिए आज ये फोकस में रहेगा। raymond भी फोकस में रहेगा। यहाँ पे उन्होंने दूसरा प्रोजेक्ट बांद्रा ईस्ट में ले लिया है, इनको रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट मिला है जहाँ पे इसका जो रेवेन्यू पोटेंशियल है लगभग दो हज़ार करोड़ रुपए का है। कुछ इंपॉर्टेंट आप कह सकते हैं जेवी साइन हुए हैं, पीटीसी इंड्रा पीटीसी इंडस्ट्रीज़ ने जो है गवर्नमेंट के साथ डिफेंस और एरोस्पेस के ऊपर जो है करार किया। वही nlc india की बात करें तो वो जो है फॉरेन कमर्शियल बोरोइंग से लगभग पाँच हज़ार करोड़ रेस करेंगे, जिसमें से हज़ार करोड़ जो है वो जो है इन्वेस्ट करेंगे अपने रिन्यूएबल्स आर्म में भी। ट्रांसफार्मर्स और रेक्टिफायर्स इंडिया भी फोकस में रहेगा, जहां पे लगभग 500 करोड़ रुपए का क्यूआईपी जो है इशू खुल चुका है। फ्लो प्राइस लगभग पाँच परसेंट डिस्काउंट पे है। तो ये अहम stocks है जिस पे आज का आपके रडार में होने चाहिए।
बिल्कुल, तो Transformers and Rectifiers of India पर आज क्यूआईपी खुलेगा। कई सारी ब्लॉक डील्स है, interglobe aviation, irb infra और Vodafone Idea के फंड्स जुटाने की योजना पर भी नजर रहेगी। शरद, शुक्रिया हमारे साथ खबरों वाले शेयर्स की पूरी डिटेल्स लेकर जुड़ने के लिए।